दोस्तों स्वागत है आप सबका फिर से एक न्यू वैकेंसी के साथ। आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं CSIR National Environmental Engineering Research Institute की तरफ से वैकेंसी आई हुई है। यहाँ पर Civil, इलेक्ट्रॉनिक और कंप्यूटर साइंस इंजीनियर एलिजिबल रहेंगे। सैलरी यहाँ पर आपको अच्छी मिलने वाली है। ऑल ओवर इंडिया के कैंडिडेट यहाँ पर एलिजिबल रहेंगे। और क्या बताया गया है इनके ऑफिशियल नोटिस में, उसमें आगे जाने से पहले आप वीडियो को लाइक कर दें और चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें ताकि रेगुलर फॉर्म में आपको जॉब्स अपडेट मिलते रहें। इसके साथ ही आप टेलीग्राम चैनल और व्हाट्सएप ग्रुप को भी ज्वाइन कर लीजिए, लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। ये नोटिस आपका CSIR NEERI Nagpur की तरफ से निकाला गया है। यहाँ पर आप लोग एडवर्टीज़मेंट नंबर देख सकते हैं। तो यहाँ पर आपकी अलग-अलग ब्रांचों के लिए वैकेंसी रहने वाली है। यहाँ पर बी बी टेक वाले एलिजिबल रहेंगे। बात कर लेते हैं आपकी वैकेंसी डिटेल के बारे में। तो पोस्ट यहाँ पर आपकी रहने वाली है प्रोजेक्ट एसोसिएट टू के लिए। क्वालिफिकेशन में आपको बताया है, अगर आपने बी बी टेक किया है कंप्यूटर साइंस, IT, electronic या फिर civil इंजीनियरिंग में, मिनिमम आपके पास दो साल का वर्क एक्सपीरियंस है, आप लोग यहाँ पर एलिजिबल रहेंगे। अपर एज लिमिट यहाँ पर आपकी पैंतीस साल रहने वाली है। सैलरी यहाँ पर आपको अट्ठाईस हज़ार रुपये प्रति मंथ प्लस आपको यहाँ पर HRA प्रोवाइड किया जाएगा। जो बेसिकली यहाँ पर आपकी कॉन्ट्रैक्ट बेस पर रहने वाली है। इनिशियली अपॉइंटमेंट यहाँ पर आपकी एक साल के लिए रहने वाली है और अधिकतम इसे पाँच साल के लिए बढ़ाया जा सकता है। तो जिन भी दोस्तों ने हमारे बी बी टेक किया है इन ब्रांचों में और आपके पास दो साल का वर्क एक्सपीरियंस है, तो इसके लिए आपको करना क्या है, आपको अपना अपडेटेड सीवी लेना है। उसके साथ में आपके जितने भी ज़रूरी डॉक्यूमेंट हैं उन सबको आपको सेल्फ टेस्ट करना है और आपको पहुंच जाना है इनके ऑफिशियल एड्रेस पर। इंटरव्यू यहाँ पर आपका होने वाला है इकतीस मई को साढ़े दस बजे से। इससे पहले आप लोगों को वहाँ पर अपनी एंट्री कंप्लीट करा लेनी है। जिन भी दोस्तों ने हमारे बी बी टेक किया है रिलेवेंट ब्रांच में, आप इस पोस्ट के लिए इंटरेस्टेड होते हैं, एलिजिबल होते हैं, आप इनकी नियरेस्ट लोकेशन में आते हैं, आप ये इंटरव्यू ज़रूर दीजिए। अभी के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।